Hello everyone, welcome to my channel. देखिए आज मैं आपके लिए जो तोरण लेके आई हूँ एकदम आसान सी तो है ही। वैसे तो है ना आप कहेंगे मैं हर बात को आसान ही बताती हूँ, लेकिन है ना मैं क्या करूँ, मुझे है ना आ, अच्छी और आसान सी ही तोरण बनाना अच्छा लगता है, जिससे है ना आप सबको बहुत अच्छे से समझ आए। तो चलिए अगर आपको है ना ये पसंद आए तो आप है ना लाइक कर देना। मैं आपसे क्या मांगती हूँ, एक लाइक he तो मांगती हूँ कि अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर देना, क्योंकि है ना मुझे आपका एक लाइक काफ़ी मोटिवेट करता है, और नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। और इसे बनाने के लिए हमें क्या करना है, देखिए पहले इसमें ना इस तरह से नॉट लगा लेंगे। और मैं इसमें बता दूं, मैंने जो इसमें ना ये wool लगाई है ये टू प्लाई की है, और मेरा क्रोशिया जो है वो 2.75 mm का है। तो ठीक है, अब मैं इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने एक दो तीन चार, ये हमने चार चेन ले ली, और ये ला देखिए दो बार फंदे ये क्रोशिया के ऊपर ले लिए, और लास्ट वाले फंदे में डाल के हमने इसमें एक बार निकाले दो फंदे, दूसरी बार दो फंदे, और ये तीसरी बार दो फंदे। तो ये हमारा देखिए ट्रिपल क्रोशिया हो गया। फिर हम यहाँ पे ना चार चैन लेंगे और फिर से लास्ट वाली चेन में डाल के हम यहाँ पे देखिए पहले दो बार ये फंदे क्रोशिया के ऊपर लिए इस तरह से, और फिर इसी में डाल के हमने यहाँ पे एक दो और ये तीन बार में हमने दो दो करके फंदे निकाल लिए। तो ये हमारा ट्रिपल क्रोशिया हो गया। अब इसके बाद हमें क्या करना है, देखिए हम ये देखिए क्रोशिया पे इस तरह से फंदा लेंगे, इसमें डालेंगे और ये फंदा ऐसे क्रोशिया के ऊपर ही रहने देंगे। ये फंदा इसके ऊपर लेंगे, फिर डालेंगे, फिर क्रोशिया के ऊपर रहने देंगे, फिर से इसमें डालेंगे, फिर क्रोशिया के ऊपर। तो ऐसे ही हमें देखिए एक दो तीन चार पाँच छः और सात, सात बार ये फंदे हमें ना क्रोशिया के ऊपर लेने हैं। फिर एक बार और लेंगे, आठ हो गए। तो ये आठ बार फंदे हमने क्रोशिया के ऊपर लिए। और देखिए पहले हमने ये दो फंदे निकाले इस तरह से, फिर ये लिया, फिर एक फंदा ये और दो फंदे ये। देखिए एक फंदा तो हमारा ये था और दो ये, तो ये हम इस तरह से निकालेंगे, फिर से लेंगे, फिर दो फंदे निकालेंगे, फिर से लेंगे, फिर ये देखिए दो फंदे निकालेंगे हम। तो ये ऐसे करके ही हम ये दो दो फंदे निकालते जाएंगे। दो फंदे ये हैं और एक ये तो हम अलग रहता ही है, और इसमें से जो ये पीछे वाला है इनमें से दो दो लेके हम निकालते जाएंगे। तो ये इस तरह से देखिए ये निकल गया दो फंदे ये, और ये लास्ट में एक बचे, दो बचे हुए हैं, तो इन्हें भी ऐसे निकाल दिया। ठीक है, अब हम इसे पलट लेंगे और पलटने के बाद फिर से ये फंदा इसी तरह से क्रोशिया के ऊपर आठ बार लेंगे। देखिए दो तीन चार, पाँच, छ, सात और आठ। फिर हम ये दो दो करके फंदे इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से। ये दो दो करके हम फंदे निकाल रहे हैं ना, जैसे हमने पहले निकाले थे सेम वैसे ही। ये देखिए इस तरह से। और ये लास्ट में भी हमने निकाल लिया। तो ये हमारा इस तरह से बन गया। फिर हम क्या करेंगे, एक, दो, तीन, चार चार चैन लेंगे। लास्ट वाले देखिए दो बार फंदे की क्रोशे के ऊपर लेंगे और लास्ट वाले चैन में डाल के हम इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बना देंगे। फिर एक, दो, तीन, चार, फिर से चार फंदे लेंगे, फिर से दो बार फंदे क्रोशे के ऊपर लेंगे, चार चैन लेंगे और दो बार फंदे क्रोशे के ऊपर, और ये हम देखिए इस तरह से फिर से ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। बन गया। उसके बाद में हम फिर से यहाँ पे डालेंगे और जैसे हमने पहले फंदे लिए थे ना आठ बार क्रोशे के ऊपर, वैसे ही हम आठ बार फंदे क्रोशे के ऊपर ले लेंगे। और जैसे हमने ये बनाया था सेम वैसे ही हमें यहाँ पे बनाना है। तो ये बना के फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए जैसे हमने ये बनाया था सेम वैसे ही हमने ये भी बना दिया है। उसके बाद में फिर से हम वो ही चार चैन लेंगे, दो बार फंदे क्रोशे के ऊपर और एक यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। ठीक है, फिर चार चैन लेंगे, फिर लास्ट दो बार ये फंदे क्रोशे के ऊपर ले लिए और लास्ट वाले फंदे में डाल के फिर से हमने ये इस तरह से दो बार कर दिया है। ठीक है, ये ट्रिपल क्रोशिया बना दिया और फिर से हम आठ बार इसमें इसी तरह से फंदे लेंगे। जैसे हमने ये दोनों बनाए हैं ऐसे ही ये भी बना लेंगे। तो ये पूरा बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। जितनी लंबी हमें तोरण बनानी है ना उतना ही हमें ये बना लेना है। तो फिर मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए हमने ना ये पूरी की पूरी है ना बना ली है। ये देखिए आप खुद भी देख सकते हैं कितनी अच्छे से ये पूरी बन के तैयार हुई है। और इसे ना मैं लास्ट में दिखाती हूँ आपको। ये देखिए हमने लास्ट में इसमें क्या किया है कि ये वाला जो है ना ये हमने एक बार ही किया है। जो हमने दो दो बार ट्रिपल क्रोशिया बना रहे थे ना तो लास्ट में हमने एक बार ही किया है और अब हम इसे यहीं पे ना कट कर देंगे। ठीक है, फिर से हम इधर जाएंगे, देखिए यहाँ पे, और यहाँ पे हम है ना दूसरा color लगाएंगे। ये देखिए ये दूसरे वाला color ज्वाइन करेंगे इसमें और इस तरह से देखिए, पहले हम इसमें ना ये नॉट लगा लेंगे ऐसे करके, देखिए नॉट लग गई। और अब हम इसमें एक, दो, तीन तीन चैन लेंगे और यहीं पे डाल के हम एक बार फंदा क्रोशी के ऊपर, ये दो, ये तीन, ये चार। तो ये चार बार फंदे हमने क्रोशी के ऊपर लिए और इन सबको हम एक साथ निकाल देंगे, ये एक पफ बन जाएगा। ठीक है, अब हम इसे ऐसे निकाल देंगे तो ये पफ बन गया। उसके बाद में हम एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच चैन लेंगे और देखिए जो हमने ये डिज़ाइन बनाया था ना, इसमें जो हमारा ये था आ, जो हमने ये देखिए आपको ऐसे दिखाई देंगे ना, तो ये ना आपको एक एक धागा इसमें ना इस तरह से दिखाई देगा। तो एक, दो, तीन छोड़ के और ये जो फोर्थ वाला है इसमें डाल के हम इसे इस तरह से जॉइंट कर लेंगे सिंपल क्रोशिया से। ठीक है, फिर हम इसमें ना पाँच चैन लेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पाँच चैन लेने के बाद ये देखिए फिर से फंदा लेंगे। देखिए ये ना पाँच चैन लेने के बाद अब हम फिर से देखिए जो ये बीच में हमने ना ट्रिपल क्रोशिया बनाया था ना ये वाला, इसमें डाल के हम फिर से चार बार फंदे क्रोशिया के ऊपर इस तरह से ले लेंगे, यानी कि यहाँ पे भी हम एक पफ बना लेंगे। ये देखिए सभी को एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। फिर से पाँच चैन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। देखिए ये हमारी है ना जैसे है ना बीच में हमें ना नोट आ जाती है, देखिए जैसे मेरी यहाँ पे आई हुई है, तो हम इसे इस तरह से और करके पीछे की साइड कर देंगे तो ये दिखाई नहीं देती है, क्योंकि नोट तो बीच में आ ही जाती है अगर हम wool यूज़ कर रहे हैं। तो ये पांच चैन लेंगे, फिर से एक, दो, तीन छोड़ के फोर्थ वाले में डाल के हम इसे सिंपल क्रोशिया से जॉइंट करेंगे। फिर पांच चैन लेंगे, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच चैन लेने के बाद फिर से यहाँ पे ना पफ बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और इन सबको हम एक साथ निकाल देंगे। तो ऐसे ही हमें ना ये पूरे में करना है, जितनी हमारी ये तोरण है ना लंबी, उतने पे हमें कर लेना है लास्ट तक। तो यहाँ पे आके फिर क्या करना है वो दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए हमारी है ना ये यहाँ तक पूरी कंप्लीट हो गई है, लास्ट तक हमारी पूरी कंप्लीट हो गई है। उसके बाद में हमें क्या करना है, एक, दो, तीन, चार, ये हमें ना चार और एक ये पाँच, पाँच चैन लेके और फिर से इसी में डाल के देखिए एक, दो, तीन, चार। तो ये चार फंदे क्रोशिया के ऊपर लेके और एक साथ करके ये पफ बना लेना है, जैसे ये बनाया था, ठीक है। उसके बाद में एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन लेनी है और इधर से भी हमें ऐसे ही ये बीच में ना इसे ज्वाइन करना है। देखिए एक ये रहा फंदा, एक, दो, तीन, तीन छोड़ के और ये फोर्थ वाले में डाल के हमें सिंपल क्रोशिया से इसे ज्वाइंट कर देना है इस तरह से। तो ये देखिए कुछ इस तरह का दिखाई देगा। फिर से पांच चैन लेंगे, तीन, चार, पाँच, पांच चैन लेके और देखिए जहाँ पे हमने यहाँ पे पफ बनाया था ना, इसके दूसरी साइड भी हम सेम तरीके से पफ बना लेंगे। तीन, ये चार, और इन सबको हम एक साथ इस तरह से निकाल देंगे, ठीक है। फिर पांच चैन लेंगे और पांच चैन लेने के बाद फिर से देखिए एक, दो, तीन, तीन छोड़ के और ये फोर्थ वाले में डाल के हम यहाँ पे ना सिंपल क्रोशिया बना लेंगे। तो ऐसे ही हमें ये पूरा का पूरा कंप्लीट करना है। तो पूरा कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने ना ये पूरा का पूरी कंप्लीट कर ली है एकदम। देखिए कितनी आसान सी और कितनी सुंदर लग रही है, ये आप देख सकते हैं। देखिए कितनी प्यारी लगी है। अब हम ये लास्ट में आ गए हैं। अब हमें आगे क्या करना है, देखिए हमें ना लास्ट में ये ना पांच चेन बना लेंगे। देखिए एक निकल गई, ये पांच चेन हो गई। और इन्हें हम देखिए इधर साइड, दूसरी साइड जहाँ पे हमने चेन से शुरू किया था वहाँ पे डाल के इसे ज्वाइंट कर देंगे। ऐसे ही हमने इधर भी किया था, ऐसे ही हमने इधर भी कर लिया। तो ये हमारी अच्छे से ज्वाइंट हो गई है। अब हमें इसमें क्या करना है, देखिए पहले सिंपल क्रोशिया लेके हम ये इसे इधर ले आएंगे। जो ये पांच चैन है ना उन पे, उनके पास, मतलब इस, आ, जो हमारा ये पफ है उसके ऊपर। उसके बाद में हम देखिए फंदा लेंगे इस तरह से, एक और फंदा लेंगे, यानी कि दो फंदे हो गए। और जो हमने ये half double, sorry simple crochet से इसे ज्वाइंट किया था ना, वहाँ पे डाल के हम एक इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। फिर दो फंदे लेंगे, फिर यहीं पे डालेंगे और यहीं पे हम फिर से एक और ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। एक सेकेंड रुकिए, ये देखिए इस तरह से, फिर यहीं पे डालेंगे और एक और ट्रिपल क्रोशिया। तो हमने एक ये एक दो तीन, तीन बना लिए हैं। अब हम चार पाँच छ सात आठ, नौ और ये दस। तो हमने ये दस हमने ट्रिपल क्रोशिया बना ली है और अब हम इसे जो ज्वाइन करेंगे वो जो ये आगे वाला पफ है ना, इस पे लाके हम सिंपल क्रोशिया से इसे इस तरह से ज्वाइंट कर देंगे। ये देखिए, ये ज्वाइंट हो गया। उसके बाद में फिर से हम दो बार फंदे लेंगे और इस वाली सिंपल क्रोशिया जो है उसमें हम फिर से ट्रिपल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे और ऐसे ही दस ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये बना के फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए हमने दस ट्रिपल क्रोशिया बना लिए और इसे भी इस पफ के ऊपर हम यहाँ पे इस तरह से सिंपल क्रोशिया से ये जॉइंट कर देंगे। तो ये देखिए हमारा कुछ इस तरह का दिखाई देगा। ये देखिए अच्छे से दिख रहा है ना ये। उसके बाद में हम सेम इसी तरह से हम जितना भी हमारी ये ना तोरण पट्टी है ना ये वाली, तो इसमें हमें ना पूरे में यहाँ तक बना लेंगे, यहाँ तक। फिर यहाँ पे हमें क्या करना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने यहाँ से ये शुरू किया था और ये कितनी प्यारा सा बन के ना पूरा हमारा तैयार हो गया है। और अब हम आ गए हैं यहाँ पे एक कोने पे। तो यहाँ पे इधर जाने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए इस तरह से है ना ये सिंपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए कोने पे ना ये सिंपल क्रोशिया इस तरह से बना लेंगे। और ये मैंने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस, तो मैंने ये दस सिंपल क्रोशिया बना लिए। फिर ये पफ के ऊपर आ गया, यहाँ पे हमने सिंपल ही से बना लिया। उसके बाद में फिर से हमें सेम तरीके से करना है, वो ही दस ट्रिपल क्रोशिया बनाने हैं। ये देखिए इस तरह से दस ट्रिपल क्रोशिया बना के और दूसरी साइड हमें इसे जॉइंट कर देना है। ये देखिए इधर साइड, तो ये आप देख सकते हैं कि जैसे हम इधर साइड बना है ना, ये वाला बना है, ये वाला सारा ऐसे ही हमारा इधर साइड भी बन जाएगा। तो ये पूरा बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने इधर से भी है ना पूरा का पूरा ये कर दिया है और इधर हमने ना फिर से दस सिंपल क्रोशिया बना लिए, जैसे हमने ना इधर साइड बनाए थे ना सेम वैसे ही। तो ये देखिए, और अब हम यहीं पे इसे डाल के ये देखिए, उनको कट कर देंगे। तो ये हमारा बन के पूरा तैयार हो गया है। तो ये देखिए, हमारी जो तोरन है, तोरन पट्टी है, वो हमारी कुछ इस तरह की बनी है। देखिए, एकदम आसान सी है और आप है ना बहुत खुश होगे जब आप इसका सेकंड पार्ट देखोगे ना, क्योंकि मैंने इसे दो पार्ट में ही डिवाइड किया है। तो आप ये पट्टी बनाइए और इसके नीचे के लिए मैंने इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें बनाई है ना कि आप कहोगे कि इतनी आसान और एकदम अलग, जो आपने शायद ही देखी होगी, क्योंकि मुझे है ना पट्टी ये थोड़ी सिंपल रखनी थी। उतनी भी सिंपल नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ी सिंपल है, लेकिन मैंने इसका जो नीचे का दिया है वो बहुत हैवी और अच्छे वाला दिया है। तो आप उस वाली वीडियो को भी देख लेना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पिन कमेंट और जो हमारा लास्ट होता है ना, जब आप ये वीडियो देखोगे तो इसके एकदम लास्ट में जाओगे तो वहाँ पे भी है ना वो वीडियो आपको मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय एवरीवन, और आपको ये कैसी लगी मुझे एक सुंदर सा कमेंट करके ज़रूर बताना। Bye everyone and thanks for watching, enjoy this video, bye. नहीं है तो आप सब्सक्राइब करेंगे ना अगर आपको पसंद आई है ये।